अच्छा देखें भाई, जो मतलब ये एक छोटा सा टॉपिक रह गया था चैप्टर नंबर टू का, Condensation और Hydrolysis हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। ये Hydrolysis ये रहा और Condensation ये रहा। अच्छा ये क्या होता है, देखें Condensation होता है बेसिकली डिहाइड्रेशन होना, ठीक है ना। इसका अपोजिट नेम भी, मतलब इसका जो सिमिलर नेम है वो है डिहाइड्रेशन। पेपर में पूछ भी जाता है कि डिहाइड्रेशन को अदर वर्ड में क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे Condensation कहते हैं। Condensation बेसिकली क्या चीज़ है, तो ये देखें Condensation की अगर डेफिनेशन आए तो आपको ये लिखना है, in this process the large and complex molecules are produced by smaller molecules with removal of water. इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि कोई भी लार्ज मॉलिक्यूल्स का बनना दो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स के आपस में मिलकर और रिमूव होना वाटर, वाटर का रिमूव होना। फॉर एग्जांपल मैं आपको इससे यहाँ से समझाता हूँ। देखें कार्बोहाइड्रेट्स की मैं एग्जांपल लेता हूँ। तो कार्बोहाइड्रेट्स देखें, दो ग्लूकोज हैं, दोनों छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है ना, स्मॉल मॉलिक्यूल्स हैं। अब ये जब एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाएंगे, लार्ज मॉलिक्यूल बनाएंगे सुक्रोज, तो वो किस तरह बनाएंगे, ये अपना वाटर को रिमूव करेंगे और ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, ये ऐड हो जाएंगे, तो ये एक बड़ा लार्ज मॉलिक्यूल बना देंगे जिसको कहते हैं सुक्रोज। और रिमूव क्या हो रहा होता है, वाटर रिमूव हो रहा होता है, ये इसी को कहते हैं हम Condensation। एग्जाम्पल आपके पास मौजूद है, कार्बोहाइड्रेट्स भी इसी तरह बनता है, प्रोटीन्स भी इसी तरह बनता है, लिपिड भी इसी तरह बनता है, न्यूक्लिक एसिड भी इसी तरह बनता है। तो ये एग्जाम्पल भी याद रखें, पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि कार्बोहाइड्रेट्स में पूछा जाता है कौन सा बॉन्ड पाया जाता है, तो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड यहाँ पर पाया जाता है। प्रोटीन में कौन सा बॉन्ड पाया जाता है, वो पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाता है। लिपिड्स में कौन सा बॉन्ड पाया जाता है, तो भैया लिपिड्स में जो होता है वो ईस्टर बॉन्ड पाया जाता है, ठीक है ना। ये तीन चीज़ें आपको मतलब जहन नशीन करनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और पेपर में ये आती हैं। अब बात करते हैं Hydrolysis की। Hydrolysis देखें, Hydrolysis बेसिकली एक अपोजिट प्रोसेस है किसका, Condensation का, ठीक है ना। इसका जो है ना बिल्कुल अपोजिट है ये Hydrolysis, ठीक है ना। ये एम सी क्यूज़ का भी फेवरेट पॉइंट है कि बताएं Condensation का कौन सा अपोजिट प्रोसेस होता है, तो वो होता है Hydrolysis। और डेफिनेशन आए तो डेफिनेशन आपको लिखनी है, the process in which large molecule broken down into simpler ones with addition of water. तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर लार्ज मॉलिक्यूल जो होता है वो uh, ये जो लार्ज मॉलिक्यूल होता है वो टूटता है छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में, ठीक है ना। इसका अपोजिट प्रोसेस हो जाता है। ये एरो इस तरह था ना, ये एरो इस तरह हो जाएगा। अब ये लार्ज मॉलिक्यूल जो है वो टूटेगा दो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में, और यहाँ रिमूवल हो रहा था वाटर, Hydrolysis में क्या होगा, एडिशन होगा, यहाँ पर वाटर ऐड हो रहा होगा, ठीक है ना। यहाँ वाटर ऐड हो रहा होगा और दो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स यहाँ पर टूट रहे होंगे Hydrolysis के अंदर। ये इतना छोटा सा डिफरेंस आपको याद रखना है।
एग्जाम्पल देखें, एग्जाम्पल है the all food digestion in the plant, oh sorry in the man. इंसानों के अंदर जितनी भी फूड की डाइजेशन होती है, खाना हज़म मतलब जितनी भी चीज़ें होती हैं वो हम Hydrolysis के अंदर इसको कंसिडर करते हैं। फॉर एग्जांपल आप खाना खाते हैं, ठीक है ना, वो एक लार्ज मॉलिक्यूल होता है, वो टूटता है छोटे छोटे मॉलिक्यूल में ताकि वो फूड हज़म हो सके, वो डाइजेस्ट हो सके। तो वो लार्ज मॉलिक्यूल से जब छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में टूटता है तो it's mean it is called the hydrolysis. Hydrolysis के प्रोसेस के ज़रिए वो टूटता है और वहाँ एडिशन हो रही होती है वाटर की। इंजाइम कौन से यूज़ होते हैं भैया? एंजाइम इन्वॉल्व होते हैं, देखें कार्बोहाइड्रेट्स इन्वॉल्व होता है, ये एक एंजाइम है, प्रोटीसिस एक एंजाइम है, लाइपेस एंजाइम है, ठीक है ना। ये तीनों एंजाइम आप देख लें, ये इन्वॉल्व होते हैं डाइजेशन में। तो आज की वीडियो इतनी थी, ये दो छोटे छोटे डिफरेंस थे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है Condensation और Hydrolysis की। उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे।